शायद आप लोगों को हिंट लग रहा होगा, आजकल प्रोड्यूसर साहब और डेस्क टीम बढ़िया से टीजर नीचे डालना शुरू कर देती है, लेकिन आज Big Stocks की कड़ी में कौन कौन से?
आज Big Stocks की कड़ी में चार Big Stocks में लेकर चल रहा हूँ।
ओके।
पहला है H D F C life. H D F C life को मैं ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ। क्यों? क्योंकि कल हमारी बात हुई थी स्टॉक के बारे में, वो सरेंडर वैल्यू वाली खबर नेगेटिव थी और स्टॉक प्राइस ने आपको बता दिया कि market ने क्या समझा उस चीज़ को।
हम्म।
हार्ड बॉटम, खराब खबर पर जब स्टॉक चल जाए मतलब बॉटम बन गया। H D F C life में बॉटम बन गया कल और लोअर लेवल से अच्छी खासी रिकवरी भी आ गई यहाँ पर। तो ये एक इंडिकेशन है कि यहाँ पर अब आपका बॉटम बन चुका है बेसिकली, ठीक है। अब आप एक और रीज़न दिखाता हूँ मैं आपको। इस साल इंश्योरेंस स्टॉक ने क्या किया ये देखिए। आईसीआईसीआई प्रू के मुकाबले एच डी एफ सी लाइफ की 20% की अंडर परफॉर्मेंस है। एक स्टॉक जो नॉर्मली आउट परफॉर्म करता था अंडर परफॉर्म कर रहा है, आठ परसेंट गिरा है इस साल। आईसीआईसीआई प्रू बारह परसेंट ऊपर है, मैक्स फाइनेंशियल साढ़े तीन परसेंट ऊपर है, एस बी आई लाइफ सवा परसेंट ऊपर है। तो एस बी आई लाइफ में भी जगह है वैसे, लेकिन H D F C life में सबसे ज़्यादा जगह है इंश्योरेंस स्टॉक में। ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ। कल L and T finance green में लिया था मैंने, आज मैं वापस एल एंड टी फाइनेंस को ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ। रिपीट कर रहा हूँ, कल की ब्लॉक डील में प्रमोटर ने माल खरीदा है। प्रमोटर, वो भी एल एंड टी जैसा प्रमोटर अगर माल खरीद रहा है तो कुछ तो उनका व्यू होगा, ठीक है, उनको लग रहा होगा कि ये जा रहा है ढाई सौ तीन सौ की तरफ स्टॉक का। कल आधा परसेंट हिस्सेदारी बढ़ाई उन्होंने, sixty five point eight six percent थी एफ वाई ट्वेंटी फोर के एंड तक, वहाँ उन्होंने और ऐड किया और मॉर्गन स्टैनली एशिया सिंगापुर ने भी बाय किया यहाँ पर। तो ये एक स्टॉक है जो मैं ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ। एक कैश market का स्टॉक ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ, सेंको ग्लोबल। यहाँ पर कल एक ब्लॉक डील हुई, एक क्लीन आउट ट्रेड के टाइप देखिए इसको, सेंको ग्लोबल को सैफ पार्टनर ने 960 पर शेयर पर 5.8 परसेंट अपना हिस्सा बेचा यहाँ पर। उनके पास 10.77 था और काफ़ी अच्छे अच्छे मार्केट नेम्स ने यहाँ बाय किया है। तो इसके लिए ये, और वैसे भी एक स्टॉक है जो एक अच्छा, मतलब एक अच्छी स्पेस में है, हर कोई टाइटन नहीं हो सकता, लेकिन ये मतलब उसी स्पेस में है, तो एक यहाँ पर एक फील गुड फैक्टर है इसके लिए। और फाइनली एक और स्टॉक जो मैं ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ वो है हैवेल्स। मेरा फोकस रहेगा अब उन कंपनियों पर जो कैपेक्स कर रही हैं, डोमेस्टिक इकॉनमी रिलेटेड कंपनियां जो कैपेक्स कर रही हैं। इन्होंने 50 से 60 करोड़ का एक इन्वेस्टमेंट का एक अप्रूवल लिया है। दो यूनिट यहाँ पर 15 लाख एसी, और एसी देखिए इस market में वैसे भी आपने देखा ही है कि क्या गर्मी पड़ रही है भयंकर, तो एक्सपेंशन हो रहा है उसका इसके लिए, और इंटरनल अक्रूवल से कर रहे हैं ये, तो ये एक चीज़ बहुत क्लियर, कोई डेट वेट नहीं ले रहे हैं, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है इसके लिए। ये स्टॉक जो है वो ग्रीन में।
ओके, बहुत ही बढ़िया। आज के सारे Big Stocks, HDFC life, खराब खबर थी कल, उस पर चला, हार्ड बॉटम बन गया है, इसको ग्रीन में लेके चलेंगे स्टॉक को। एल एंड टी फाइनेंस कल भी चर्चा हुई थी और हाथों हाथ लिया गया वो बड़ा चंक जो बिका, प्रमोटर्स की खरीदारी, रडार पर रखिए स्टॉक को। सेंको गोल्ड को रडार पर रखिए। लास्ट ट्रेड कल हुआ, क्लीन आउट ट्रेड था, अच्छे इन्वेस्टर्स चेक इन करते हुए इंटरेस्टिंग स्पेस की कंपनी। और हैवेल्स इंडिया अभी खबरों में जब stocks न्यूज आएगा डिटेल में चर्चा भी करेंगे, पर इन्होंने capacity expansion, AC manufacturing capacity expansion का अनाउंसमेंट करा है। बढ़िया खबर है, ग्रीन। आज चारों के चारों ग्रीन वाले stocks आपकी स्क्रीन पे। लाइए भाई, आप रखिए जरा मॉर्निंग पैनल को स्क्रीन पे। और आज की एक मिनट जरा नीचे वाले तीन को अलग रखना जरा स्क्रीन पे। आज तो एकदम कलर कोऑर्डिनेटेड तीनों एक से। सतपुते साहब।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।